हाय नमस्कार एवरीवन, मैं राज और राज अड्डा पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की एपिसोड में हम लेकर के आए हैं कि बहुत सारे लोग हैं जिनको ये मालूम नहीं है कि bjp पार्टी को किसने बनाई और bjp पार्टी की स्थापना कब हुई। तो उसी के बारे में हम ये वीडियो लेकर के आए हैं कि bjp पार्टी को कौन बनाया और bjp पार्टी की स्थापना कब हुई। तो मेरे वीडियो के साथ बने रहें आप। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि bjp को पहले किस नाम से जाना जाता था। तो bjp को पहले अखिल भारतीय जनसंघ या शॉर्ट में बोले तो बीजेएस के नाम से जाना जाता था। यह एक भारतीय राष्ट्रवादी राजनीतिक दल था। इस दल की स्थापना इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को दिल्ली में की गई थी। इसके तीन संस्थापक सदस्य थे। पहले नंबर पर थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी और दूसरे नंबर पर थे बलराज माधोक और तीसरे नंबर पर दीनदयाल उपाध्याय। इस पार्टी का चुनाव चिन्ह दीपक था। इसने उन्नीस सौ बावन के संसदीय चुनाव में तीन सीटें प्राप्त की थी, जिसमें डॉक्टर मुखर्जी स्वयं भी शामिल थे। उसके बाद देश में होता है कि कुछ साल बाद यानी पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर से इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर तक यानी इक्कीस महीने तक पूरे देश में आपातकाल लगाई जाती है। इस आपातकाल को भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कहने पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन आपातकाल की घोषणा करते हैं। जैसे ही आपातकाल की घोषणा करते हैं, यहीं से एक नई पार्टी का जन्म होता है जिसका नाम होता है जनता पार्टी। अब जानते हैं कि जनता पार्टी क्यों बनाई गई थी। जनता पार्टी भारत में एक गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल थी। इसकी स्थापना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा उन्नीस सौ पचहत्तर और उन्नीस सौ सतहत्तर के बीच लगाए गए आपातकाल के विरोध में भारतीय राजनीतिक दलों के एक समूह के रूप में किया गया था। उसके बाद होता क्या है कि उन्नीस सौ सतहत्तर में आपातकाल खत्म हो जाता है और इसके बाद देश में आम चुनाव घोषित किया जाता है। इस चुनाव में होता है कि जनसंघ पार्टी, जनसंघ वही पार्टी जो उन्नीस सौ इक्यावन में श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा बनाया गया था, वो जनसंघ पार्टी भारतीय लोक दल कांग्रेस ओ और समाजवादी पार्टी के साथ विलय करके और जनता पार्टी के साथ मिलकर और भी छोटे छोटे दल के साथ मिलकर उन्नीस सौ सतहत्तर के आम चुनाव लड़ने का फैसला किया। इसका प्रमुख उद्देश्य था कि चुनाव में इंदिरा गांधी को हराना था।
उन्नीस सौ सतहत्तर का भारतीय आम चुनाव सोलह से बीस मार्च तक आयोजित किया गया था, जिसके परिणाम स्वरूप होता है कि जनता पार्टी और सी एफ डी को देश में भारी जीत मिलती है और उन्नीस सौ सतहत्तर के लोकसभा चुनाव में दो सौ अंठानवे सीट लाने में कामयाब हो जाते हैं, जबकि सत्तारूढ़ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस केवल एक सौ चौवन सीट ही जीत पाती है, जो पिछले चुनाव की तुलना में एक सौ अंठानवे सीट कम हो जाते हैं। और जनता पार्टी ने साल उन्नीस सौ सतहत्तर में देश में पहली गठबंधन की सरकार बनाते हैं और मोरारजी देसाई pm बनते हैं। यह सरकार मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर से जुलाई उन्नीस सौ उनासी तक चलती है और यह पहली गैर कांग्रेसी सरकार भी होती है। मोरारजी देसाई चौबीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर से अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ उनासी तक देश के प्रधानमंत्री रहते हैं। उसके बाद चरण सिंह ने जनवरी उन्नीस सौ अस्सी में चुनाव की घोषणा करते हैं। तो इसी बीच होता है कि चार अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को जनता पार्टी, जनता पार्टी कौन? वही जनता पार्टी जिसको उन्नीस सौ सतहत्तर में राष्ट्रीय कांग्रेस का विरोध करने के लिए बनाया गया था, वही जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्य समिति ने अपने सदस्यों को आर एस एस के सदस्य होने पर प्रतिबंध लगा देता है। तो पूर्व के भारतीय जनसंघ पार्टी जो उन्नीस सौ सतहत्तर के चुनाव में भारतीय लोक दल, कांग्रेस ओ और समाजवादी पार्टी के साथ विलय हो गया था, उसी पार्टी के सदस्यों ने इसका विरोध किया। तो अब जानते हैं कि जनसंघ पार्टी ने इसका विरोध क्यों किया। तो विरोध इसलिए किया क्योंकि जनसंघ पार्टी आर एस एस की राजनीतिक शाखा थी, तो इसीलिए जनसंघ पार्टी ने जनता पार्टी का विरोध किया। इस विरोध से होता क्या है कि जनता पार्टी जनसंघ पार्टी से अलग होकर छह अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को अटल बिहारी वाजपेयी और lal kirisn adwani के नेतृत्व में समाजवादी और गांधीवादी विचारधाराओं के नेताओं के साथ मिलकर भारतीय जनता पार्टी यानी bjp का गठन करता है। शुरुआत में bjp पार्टी असफल रहती है और उन्नीस सौ चौरासी के आम चुनाव में केवल दो लोकसभा सीट ही जीत पाती है। इसका बड़ा कारण यह भी था कि उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी के हत्या के कारण उनके बेटे राजीव गांधी को सहानुभूति की लहर पूरे देश में चल रही थी, इसीलिए bjp को केवल दो सीट ही मिल पाई। उसके बाद bjp पार्टी के सदस्य lal kirisn adwani ने पूरे देश में राम जन्मभूमि आंदोलन छेड़ दी। इस आंदोलन से bjp पार्टी को एक नई ताकत मिलती है। इससे bjp पार्टी ने कुछ राज्यों में चुनाव जीतते हुए और राष्ट्रीय चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करते हुए उन्नीस सौ छियानवे में bjp पार्टी भारतीय संसद में सबसे बड़े दल के रूप में उभरती है।
तो इसे सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया जाता है, जो मात्र तेरह दिन चलती है। उन्नीस सौ अंठानवे में आम चुनाव के बाद भाजपा के नेतृत्व में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का निर्माण किया गया। इस गठबंधन का निर्माण भाजपा द्वारा किया गया था। इसमें भाजपा के तत्कालीन सहयोगी दलों जैसे समता पार्टी, शिरोमणि अकाली दल और शिवसेना के अलावा ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम और बीजू जनता दल भी शामिल थे। तो इसी तरह राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी राजग का निर्माण हुआ। हिंदी में राजग कहते हैं और इसी को अंग्रेजी में एन डी ए यानी नेशनल डेमोक्रेसी अलायंस कहते हैं। यही राजग यानी एन डी ए ने उन्नीस सौ अंठानवे के बाद अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में सरकार बनाई, जो एक वर्ष तक चली। इसके बाद उन्नीस सौ अंठानवे के आम चुनाव के बाद राजग यानी एन डी ए को पुनः पूर्ण बहुमत मिला और अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में सरकार ने अपना कार्यकाल पूरा किया। इस प्रकार पूर्ण कार्यकाल करने वाली पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी। इसके बाद दो हज़ार चार के आम चुनाव में भाजपा को करारी हार का सामना करना पड़ा और अगले दस वर्ष तक यानी दो हज़ार चौदह तक भाजपा ने संसद में मुख्य विपक्षी दल की भूमिका निभाई। उसके बाद दो हज़ार चौदह के आम चुनाव में एन डी ए को गुजरात के लंबे समय से चले आ रहे मुख्यमंत्री narendar modi के नेतृत्व में भारी जीत मिली और दो हज़ार चौदह में सरकार बनाई। इसके अलावा दिसंबर दो हज़ार सत्रह के अनुसार भारतीय जनता पार्टी ने भारत के उनतीस राज्यों में से उन्नीस राज्य में भारतीय जनता पार्टी सत्ता में रहे। उसके बाद दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में bjp ने तीन सौ तीन सीट जीतकर सरकार बनाई, जो दो हज़ार चौबीस तक चली। उसके बाद दो हज़ार चौबीस में bjp ने दो सौ चालीस सीट जीती है और एन डी ए गठबंधन की सरकार बनी है। भाजपा की कथित विचारधारा हिंदुत्व के लिए प्रतिबद्धता व्यक्त करती है और नीतियां ऐतिहासिक रूप से हिंदू राष्ट्रवाद की पक्षधर रही है। इसकी विदेश नीति राष्ट्रवादी सिद्धांतों पर केंद्रित है। जम्मू और कश्मीर के लिए विशेष संवैधानिक दर्जा खत्म करना और ayodhiya में Ram mandir का निर्माण करना। हालांकि उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार चार तक जो एन डी ए की सरकार रही है उसने किसी भी विवादित मुद्दे को नहीं छुए हैं। तो यही था आज का वीडियो। दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें।